Hello friends, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं CASE. CASE क्या होता है? CASE को HINDI में कहते हैं कारक। कारक का आपको पता होगा कि संज्ञा और सर्वनाम यानी कि नाउन और प्रोनाउन कि जिस फॉर्म का जो सेंटेंस में दूसरे वर्ड्स होते हैं उनके साथ जो रिलेशन पाया जाता है उसे CASE यानी कि कारक कहते हैं। तो अंग्रेजी में तो हम इसे करेंगे ही, उससे पहले आपके लिए और इजी बन जाए तो मैं आपको बता देता हूं कि HINDI में जो कारक होते हैं वो एट टाइप्स के होते हैं, जैसे कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण, संबोधन। लेकिन जिन वर्ड्स से, जिन शब्दों से इनका संबंध बताया जाता है उन्हें कहते हैं विभक्ति या चिन्ह उन्हें कहते हैं। जैसे आपने पढ़ा होगा कर्ता ने, कर्म को, करण से, संप्रदान के लिए, अपादान से अलग होना, किसी चीज से अलग हो जाना, संबंध का के की, रा रे री, अधिकरण में पर और संबोधन हे अरे। तो आपने जिस प्रकार से HINDI में पढ़ा है ठीक उसी प्रकार से इसे अंग्रेजी में CASE कहते हैं और इसके भी टाइप्स हैं। तो उन टाइप्स में क्या-क्या है, कैसे हम उनको एक्सप्लेन कर सकते हैं, इसको जानने के लिए हमें सबसे पहले जानना पड़ेगा कि CASE क्या है। और आइए करते हैं हम CASE को। तो क्या होता है case? Case is the grammatical function और relationship of a noun और pronoun to other words in a sentence. एक सेंटेंस में बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, उनमें जो नाउन और प्रोनाउन का जो फंक्शन है या उनका रिलेशनशिप है किसके साथ, जो उसमें दूसरे वर्ड्स होते हैं। यानी कि नाउन जैसे राम, तो राम क्या है नाउन, आई, वी ये क्या है प्रोनाउन। तो इनका उसी सेंटेंस में दूसरे वर्ड्स के साथ क्या रिलेशन है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे CASE बोलते हैं। यानी कि क्या फंक्शन करता है नाउन और प्रोनाउन वहां पर, तो उसे हम CASE बोलते हैं। तो इससे पहले आपको नाउन और प्रोनाउन का भी पता होना चाहिए कि नाउन और प्रोनाउन क्या होते हैं। जब तक आपको नाउन और प्रोनाउन की नॉलेज नहीं होगी तब तक आप CASE नहीं कर पाओगे। इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाए हुए हैं नाउन और प्रोनाउन के, आप उनको देख सकते हैं। उसमें मैंने बताया हुआ है सब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, वर्ब क्या होती है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या है, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या है। ये सारी चीज़ें जब आपको आएंगी तभी आप CASE कर पाएंगे, क्योंकि हमारा टॉपिक यहाँ पर CASE है। तो आइए हम CASE के आगे इसके टाइप्स करते हैं। जैसे HINDI में कारक होते हैं उसी प्रकार से ENGLISH में भी इसके टाइप्स हैं। बेसिकली ENGLISH में तीन टाइप्स माने गए हैं। देखिए हमारी है मॉडर्न ENGLISH, एक है ओल्ड ENGLISH. तो ओल्ड ENGLISH में क्या कहा गया, मॉडर्न ENGLISH में क्या कहा गया, इसको हम डिटेल में करेंगे। देखिए हमारे पास सबसे पहला टाइप है सब्जेक्टिव।
SUBJECTIVE CASE, या इसको ओल्ड ENGLISH में बोलते थे NOMINATIVE CASE। उसके बाद सेकंड नंबर पे है OBJECTIVE CASE या फिर ACCUSATIVE CASE। ACCUSATIVE CASE इसको ओल्ड ENGLISH में बोलते थे, SUBJECTIVE OBJECTIVE CASE इनको बोला जाता है मॉडर्न ENGLISH में। इसके बाद अगर हम बात करें ओल्ड ENGLISH की, तो उसमें तो DATIVE CASE, INSTRUMENTAL CASE, ABLATIVE CASE, जो OBJECTIVE CASE या ACCUSATIVE CASE के ही पार्ट हैं, इसलिए इनको अलग से मॉडर्न ENGLISH में नहीं कराया जाता, तो उसको इन सबको OBJECTIVE CASE में ही रखा जाता है। लेकिन हम इनको अलग-अलग करेंगे कि इनके क्या मीनिंग है और क्या इनका हमारे जीवन में या ENGLISH में इस ग्रामर में क्या प्रयोग है। इसके बाद थर्ड नंबर पे है POSSESSIVE CASE, और POSSESSIVE CASE के बाद आखिरी है VOCATIVE CASE। तो VOCATIVE CASE का भी मॉडर्न ENGLISH में ज़्यादा यूज, अ, नहीं करते हैं। यूज तो इसका होता है, लेकिन इसमें केवल तीन ही टाइप्स माने गए हैं, SUBJECTIVE CASE, OBJECTIVE CASE और POSSESSIVE CASE। अब हम एक एक करके कि SUBJECTIVE या NOMINATIVE CASE क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे, फिर OBJECTIVE CASE के बारे में, ऐसे ही POSSESSIVE VOCATIVE CASE के बारे में। अब सबसे पहला हमारा है SUBJECTIVE या NOMINATIVE CASE। SUBJECTIVE या NOMINATIVE CASE क्या होता है? जहां पर कोई भी नाउन या प्रोनाउन सब्जेक्ट के रूप में काम करे, जहां वह कर्ता, काम को करने वाला हो, डूअर हो, काम को करने वाला जो काम को करता है, HINDI में से बोलते हैं कर्ता, ये क्या है? सब्जेक्ट। जहां पर सब्जेक्ट के तौर पर नाउन या प्रोनाउन आ जाए और उससे हमें पता चले कि काम को कौन कर रहा है, हु, किसने किया है काम। जब आपको कौन और किसने का जवाब मिले तो आप समझ लेना कि वहां पर उस नाउन का प्रयोग SUBJECTIVE CASE यानी कि कर्ता कारक के रूप में हुआ है। HINDI में कहते हैं कर्ता ने, इसने, राम ने। राम ने क्या किया? क्रिकेट खेला। Ram plays cricket, Ram cricket खेलता है। कौन खेलता है क्रिकेट? राम। तो यहां पर राम क्या है? वो SUBJECTIVE CASE है, NOMINATIVE CASE है। नेक्स्ट क्या है? रवि लर्न्ड उर्दू, रवि उर्दू सीखा। रवि ने क्या सीखी? उर्दू सीखी। किसने सीखी? आपको क्या जवाब मिलता है? रवि। तो आप इस वर्ब से पहले, जो ये वर्ब है इससे पहले हु का प्रयोग करके देखें, या हुम, किसने काम किया है। मैं कहता Ram plays cricket, who plays cricket, मैं यहां पर हु रख देता हूं, तो कोई ना कोई नाम आएगा, कोई काम को करने वाला आएगा जरूर। जैसे इसमें राम है, इसमें रवि है, इसमें मोहिनी है। Mohini was cooking the food, who was cooking the food, तो कौन? Mohini. Mohini was cooking the food. भाई किसने किया ये काम? ये काम किसने किया? सब्जेक्ट ने किया, कर्ता ने किया। आगे ही सिंग्स अ सॉन्ग, Who sings a song, कौन गाता है गाना? वह है। वह कौन है? राम, श्याम, मोहन, कोई तो होगा। तो ही यहां पर क्या है? प्रोनाउन है, लेकिन इसकी जगह कोई तो होगा। जैसे आई राइट अ सेंटेंस, मैं एक सेंटेंस लिखता हूं, मैं कौन हूं? मैं टीचर, नाउन। तो इस प्रकार से जब आपको ये पता चले कि हु या हुम, कौन या किसने का जवाब आपको मिल रहा है, तो इसका मतलब है वह कौन सा है? SUBJECTIVE CASE है या फिर नॉमिनेटिव CASE है। आपने एक बात हमेशा ध्यान रखनी है, जो नाउन है, अगर नाउन आता है तो नाउन SUBJECTIVE CASE बनेगा, प्रोनाउन आता है तो प्रोनाउन SUBJECTIVE CASE या प्रोनाउन नॉमिनेटिव CASE या प्रोनाउन, अ, SUBJECTIVE CASE। यानी कि नाउन है तो नाउन लगा दो और प्रोनाउन है तो प्रोनाउन, इससे पहले नाउन या इससे पहले प्रोनाउन। यानी कि यहां पर क्या है, ये प्रोनाउन SUBJECTIVE CASE, यहां पर क्या है नाउन SUBJECTIVE CASE या नाउन नॉमिनेटिव CASE या फिर प्रोनाउन नॉमिनेटिव CASE। आइए करते हैं नेक्स्ट जो है हमारा OBJECTIVE CASE। आइए देखिए कि ऑब्जेक्टिव या ACCUSATIVE CASE क्या होता है। ऑब्जेक्टिव या ACCUSATIVE CASE में हमें देखना है कि वर्ब या प्रेपोजिशन के बाद जो वर्ड है वो जो सब्जेक्ट है उससे किस प्रकार से प्रभावित हो रहा है। जैसे हम HINDI में करते हैं कर्ता ने कर्म को, कर्म को यानी ऑब्जेक्ट, तो इसमें ऑब्जेक्ट क्या है? अ स्नेक, ये क्या है? ऑब्जेक्ट। के प्रभावित कौन हो रहा है? कर्ता से कौन, सब्जेक्ट से कौन प्रभावित हो रहा है? वो रहा है ऑब्जेक्ट। मोहन क्या है? ऑब्जेक्ट। हिम क्या है? ऑब्जेक्ट। मोहन क्या है? ऑब्जेक्ट। और स्मोकिंग क्या है? ऑब्जेक्ट। जब आपको प्रेपोजिशन के बाद या वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट मिले तो उसे OBJECTIVE CASE या ACCUSATIVE CASE कहते हैं। लेकिन कुछ बातें ध्यान रखने के लिए है। Mohan killed a snake, Mohan ने किसको मारा? सांप को मार दिया। तो मोहन से कौन प्रभावित हो रहा है? स्नेक, ये ऑब्जेक्ट है। इसके बाद a snake bit Mohan, snake ने एक, स्नेक ने किसको बिट कर लिया, किसको काट लिया? मोहन को काट लिया। तो स्नेक से कौन प्रभावित हो रहा है? मोहन, क्योंकि मोहन को काटा है। तो ये ऑब्जेक्टिव या ACCUSATIVE CASE है। इसके बाद अब मोहन स्लैप्ड हिम, मोहन ने उसको थप्पड़ मारा। ही स्लैप्ड मोहन, उसने मोहन को थप्पड़ मारा। ही गेव अप स्मोकिंग, उसने स्मोकिंग छोड़ दी। अब आपने एक चीज और देखनी है कि जहां पर नाउन होता है, नाउन चाहे वो सब्जेक्ट में है चाहे वो ऑब्जेक्ट में है। यहां पे सब्जेक्ट में है मोहन का मोहन ही है, यहां पे ऑब्जेक्ट में है मोहन का मोहन ही है, यहां पर ही सब्जेक्ट में है, यहां पर ही है, लेकिन यही ही जब ऑब्जेक्ट में आता है तो इसका क्या बनता है? हिम बन जाता है। जैसे आपने प्रोनाउन जो उसमें देखा होगा कि तीन टाइप्स के पर्सन होते हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। अगर हम फर्स्ट पर्सन की बात करूं, आई, माई, मी, तो आई का अगर सब्जेक्टिव रूप लोगे तो आई होगा और ऑब्जेक्टिव रूप होगा मी। इसी प्रकार से वी, our, us, objective us और सब्जेक्टिव वी, बीच का क्या है ये पॉजेसिव है। तो आपने ध्यान रखना है कि जब भी हम प्रोनाउन का अगर पर्सन के टाइप में देखें, जिसको हम प्रोनाउन कहते हैं, उसका OBJECTIVE CASE में रूप उसका चेंज हो जाता है। जैसे यहां पर क्या था, सब्जेक्टिव में ही था और ऑब्जेक्ट में क्या हो गया, हिम, ही, हिज, हिम। लेकिन नाउन हमेशा जो सब्जेक्ट में होता है वही ऑब्जेक्ट में होता है। अगर मोहन को हम कहीं पे भी प्रयोग करेंगे, सब्जेक्ट में प्रयोग करेंगे या ऑब्जेक्ट में प्रयोग करेंगे, तो मोहन का मोहन ही होगा। स्नेक जो नाउन है, चाहे उसका सब्जेक्ट में प्रयोग करें चाहे हम उसका ऑब्जेक्ट में प्रयोग करें, वो स्नेक ही प्रयोग होगा। ऐसे केसेस को जो ऑब्जेक्टिव भी हो सकते हैं और सब्जेक्टिव भी हो सकते हैं, उनको कॉमन CASE के नाम से भी जाना जाता है। ये आपके लिए एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, उसको किस नाम से जाना जाता है, कॉमन CASE. के उस नाउन को चाहे ऑब्जेक्ट में प्रयोग कर लें चाहे सब्जेक्ट में। ये मोहन क्या है, मोहन एक कॉमन CASE है, इसको ऑब्जेक्ट में प्रयोग करेंगे या सब्जेक्ट में, कॉमन CASE है। लेकिन जब आपको सब्जेक्टिव या ऑब्जेक्टिव बताना है, जब ऑब्जेक्ट में प्रयोग है तो OBJECTIVE CASE और सब्जेक्ट में प्रयोग है तो SUBJECTIVE CASE। लेकिन ऐसा प्रोनाउन के CASE में नहीं होता। प्रोनाउन सब्जेक्ट में SUBJECTIVE CASE ही रहेगा, ऑब्जेक्ट में OBJECTIVE CASE ही रहेगा। ये चीज आपने ध्यान देनी है। अब इस ऑब्जेक्टिव या ACCUSATIVE CASE के कुछ आगे पार्ट्स हैं जिन जो आते तो इसी में हैं। मॉडर्न ENGLISH में कहते हैं कि वो OBJECTIVE CASE ही है, ACCUSATIVE CASE ही है, लेकिन वो किस प्रकार से इनसे अलग है वो देखते हैं हम। जैसे कि हमने बताया कि ऑब्जेक्टिव और ACCUSATIVE CASE के कुछ पार्ट्स हैं, लेकिन उनकी अलग से कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दी गई है इन इंडियन मॉडर्न जो ग्रामर है उसमें, लेकिन हम उसके बारे में बता रहे हैं आपको। सबसे पहले आप एग्जाम्पल देखिए, अमन एट एन एप्पल। अगर हम बात करें OBJECTIVE CASE की तो इसमें एन एप्पल वो क्या है, एक OBJECTIVE CASE या ACCUSATIVE CASE है। इसी प्रकार से अगर हम बात करें Aman gave him an apple, तो यहाँ पर हमारे पास दो ऑब्जेक्ट आ जाते हैं, एक तो हिम है और एक एन एप्पल है। अगर आपको ऑब्जेक्ट के बारे में जानना है कि डायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है, तो इसके लिए अलग से एक वीडियो बनाया हुआ है, आप ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक करके ऐसा कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको इसका लिंक दे दिया जाएगा। तो यहाँ पर मैं फिर भी बता देता हूँ शॉर्ट में कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होते हैं। सिंपल सी बात तो ये मान के चलिए कि जिस ऑब्जेक्ट के बिना काम नहीं चल रहा है वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। अब देखिए Aman gave him an apple, अगर मैं इतना करूं अमन गेव हिम what, तो इसका मतलब डिमांड है किसी की कि अमन ने उसको क्या दिया। अगर मैं केवल इतनी बात कहूं Aman gave an apple, Aman ने एक एप्पल दिया, तो क्लियर है किसको दिया, ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। तो यहां पर जिसके बिना काम नहीं चल रहा है, किसके बिना नहीं काम चल रहा है, एप्पल के बिना। तो एप्पल हमारा यहां पर क्या हो गया, हो गया हमारा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट।
वैसे जो नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं, अगर किसी सेंटेंस में ड्यूल ऑब्जेक्ट है तो जो नॉन लिविंग थिंग है वही डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगी, केवल एक सिचुएशन को छोड़ करके। उसमें मैं आपको बता दूंगा क्या। जैसे ये भी हो सकता है Aman gave him a cat, Aman ने उसे एक बिल्ली दी, बिल्ली तो लिविंग है, लेकिन ये नहीं हो सकता Aman gave him a child, Aman ने उसे एक बच्चा दिया। मतलब बच्चा देना और गोद में देना, वैसे दोनों की फॉर्मेशन में फर्क है। तो जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं वही डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होती हैं, और जो लिविंग है वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होती है। HINDI में इसको मुख्य क्रम कहते हैं, मुख्य क्रम। इसको बोलते हैं गौण क्रम। क्या बोलते हैं इसको? गौण क्रम। और ये होता है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ये होता है आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। तो ये तो आपको पहचान होगी कि डायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या है, इनडायरेक्ट क्या है। नेक्स्ट सेंटेंस में देख लेते हैं, he sent me a gift. तो इसमें a gift, he sent a gift, उसने गिफ्ट भेजा, तो क्लियर सी बात है कि जो आ गिफ्ट है वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है और जो मी है वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। दूसरा तरीका क्या है, लिविंग जो है वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और जो नॉन लिविंग है वो indirect object, sorry direct object. तो यहाँ पर आ गिफ्ट डायरेक्ट और मी इनडायरेक्ट। आगे देखिए, I gave a book to him. अब यहां पर देखिए मैंने आपको बताया तरीका कि I gave a book, clear है, कंप्लीट है, मैंने एक बुक दी। तो यहां पर आप बुक जो है वो क्या हो गया आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया, और जो टू हिम किसको दी, उसको दी। यहां पर मीनिंग क्लियर है, आई गेव अ बुक, लेकिन किसको दी, उसको दी। तो यहां पर जो हिम है वो हमारा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट यानी कि वो गौण क्रम है। तो इस प्रकार से आपको एक तो पता चल गया कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होते हैं। अब बात आती है कि जब किसी सेंटेंस में इनडायरेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट में से हमें यह पता करना हो कि यह कौन सा CASE है, तो जो भी डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा, वैसे देखिए अमन एट एन एप्पल, इसमें डायरेक्ट ऑब्जेक्ट या इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट का कोई मीनिंग नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ऑब्जेक्ट एक ही है और वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट ही है, इसलिए हम इसमें नहीं लिखते, ये केवल ऑब्जेक्ट है, इसीलिए हमने इसको ACCUSATIVE CASE भी कहा है। ऑब्जेक्टिव या ACCUSATIVE CASE, जब एक सिंगल ही ऑब्जेक्ट है तो वो ऑब्जेक्टिव या ACCUSATIVE CASE ही है, लेकिन जब दो ऑब्जेक्ट दे रखे हों तो उसमें से कौन सा ACCUSATIVE CASE है और कौन सा DATIVE CASE है। तो आपने ध्यान रखना है कि जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है वो हमारा ACCUSATIVE CASE होता है। कौन सा होता है? ACCUSATIVE CASE। अगर किसी सेंटेंस में दो ऑब्जेक्ट हों, उनमें से जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा उसको आप ACCUSATIVE CASE कहेंगे। तो एन एप्पल क्या हो गया आपका? ACCUSATIVE CASE। अ गिफ्ट क्या हो गया आपका? ACCUSATIVE CASE। अब बुक क्या हो गया आपका? ये भी आपका हो गया ACCUSATIVE CASE। तो जो आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है वो आपका ACCUSATIVE CASE है। इसके बाद बचता कौन सा है? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहीं पे भी हो, किसी भी सेंटेंस में हो, उसको हम बोलते हैं डेटिव। क्या बोलते हैं? DATIVE CASE। तो हमने ऑब्जेक्टिव या ACCUSATIVE CASE के दो आगे पार्ट कर लिए। एक तो DATIVE CASE, जो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा वो आपका DATIVE CASE होगा, जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा वो आपका ACCUSATIVE CASE होगा। मैं यहाँ पे लिख भी देता हूं कि अगर आपको उसमें कौन सा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट मिलता है तो वो क्या होता है? ACCUSATIVE CASE। ACCUSATIVE CASE। वैसे तो जो वर्ब के बाद का पार्ट है वो OBJECTIVE CASE ही गिना है, कि वो सारा OBJECTIVE CASE ही है, लेकिन OBJECTIVE CASE के अंदर भी अगर डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है तो ACCUSATIVE CASE है, और अगर आपको मिलता है वहां पे इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट तो आपको पता चल रहा होगा कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट की भी जानकारी होना कितना जरूरी है। वो कौन सा आपका? डेटिव। अब DATIVE CASE क्यों कहा इसको? चलो ACCUSATIVE तो ये होगा कि ऑब्जेक्टिव है। DATIVE CASE को HINDI में बोलते हैं संप्रदान कारक। क्या बोलते हैं डेटिव को? संप्रदान कारक। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए। Aman gave him an apple, Aman ने उसको एक एप्पल दिया। किसके लिए? उसके लिए। अमन ने उसके लिए एक एप्पल दिया। किसके लिए? यानी किसके लिए वो काम हो रहा है। He sent me a gift, उसने मेरे लिए एक गिफ्ट भेजा। तो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट किसका काम कर रहा है? के लिए, संप्रदान के लिए, इसलिए इसको DATIVE CASE कहा गया है। डेटिव का मतलब ही है संप्रदान के लिए, किसी के लिए कोई चीज देना। I gave a book to him, मैंने उसके लिए एक बुक दी, यानी कि उसको बुक दी तो क्या दिया? उसके लिए दी। जैसे किसी ने मुझे ये मार्कर दिया तो क्या मतलब है इसका कि मेरे लिए मार्कर दिया। तो इसलिए इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट आपका DATIVE CASE है और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आपका ACCUSATIVE CASE, और वैसे वर्ब के बाद वाला सारा है कि आपका OBJECTIVE CASE। OBJECTIVE CASE में एक और है INSTRUMENTAL CASE और ABLATIVE CASE। आइए जानते हैं कि एब्लेटिव और INSTRUMENTAL CASE भी क्या होते हैं। यहां पर लिखा है Bholi fell down from the cot. Tenth class का एक चैप्टर है भोली, उसमें आपको पता है कि भोली चारपाई से नीचे गिर गई थी। चारपाई से नीचे गिरना मतलब अलग होना। कोई पेड़ से नीचे गिर जाता है तो क्या हो जाता है? पेड़ से अलग हो जाना, किसी चीज से अलग हो जाना। HINDI में आप क्या बोलते हो उसको? अपादान कारक। क्या बोलते हो आप उसको? अपादान कारक। किसी चीज से अलग होना, जुदा होना। ही गेव अप स्मोकिंग, उसने स्मोकिंग त्याग दी, यानी कि अलग अलग हो गया स्मोकिंग से। तो है तो ये आपका ऑब्जेक्टिव या ACCUSATIVE CASE ही, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ENGLISH में आपका SUBJECTIVE CASE या नॉमिनेटिव, ऑब्जेक्टिव या एक्यूसेटिव, या फिर POSSESSIVE CASE, और या फिर अलग से आपने हम क्या कर रहे हैं ABLATIVE CASE, या फिर अभी किया DATIVE CASE, ये अलग से हैं, और एक क्या है VOCATIVE CASE। तो हम कर रहे हैं ऑब्जेक्टिव ACCUSATIVE CASE के पार्ट। एक तो हमने कर लिया डेटिव और एक्यूसेटिव, अब एक करें एबलेटिव। एबलेटिव क्या होता है? अलग होना, जुदा होना। Bholi fell down from the coat. जब आपको सेंटेंस से ऐसा लगे कि वर्ब के बाद प्रेपोजिशन आ रही है तो उसको बोलते हैं प्रेपोजिशनल CASE भी इसको बोलते हैं, क्योंकि ये प्रेपोजिशन पे डिपेंड करता है। डाउन फ्रॉम द कोट कहां से गिरे भाई? चारपाई से गिर गए। गेव अप स्मोकिंग, क्या त्याग दिया? स्मोकिंग त्याग दी, अलग हो गए। तो इसको हम क्या बोलेंगे? ABLATIVE CASE। तो आपने देखना है, ध्यान देना है कि भाई ये कुछ अलग तो नहीं हो रहा है, कुछ सेपरेट तो नहीं हो रहा है। अगर सेपरेट हो रहा है तो ABLATIVE CASE है, ये ध्यान ना रहे तो ऑब्जेक्टिव और ACCUSATIVE CASE तो है ही, क्योंकि इसमें ऑब्जेक्ट एक ही है, जिसको हमने क्या बोला है? डायरेक्ट ऑब्जेक्ट बोला है। इसके बाद हम इसका INSTRUMENTAL CASE देखते हैं कि INSTRUMENTAL CASE क्या है। अब आ गया है INSTRUMENTAL CASE। INSTRUMENTAL CASE या करण कारक, कर्ता ने कर्म को करण से, साधन से, किस साधन से, किस माध्यम से, किस मीडियम से। इंस्ट्रूमेंट क्या होता है? साधन, इंस्ट्रूमेंट आपका कोई भी, तो इसको बोलते हैं हम INSTRUMENTAL CASE। अब देखिए, Lord Rama killed Ravana with an arrow. भाई भगवान राम ने रावण को तीर से मारा। कैसे मारा? तीर से मारा। HINDI में आप कारक करते हैं कर्ता ने कर्म को करण से, राम ने रावण को तीर से मारा। कैसे मारा? तीर से मारा। तो अगर हम इसकी बात करें विद एन एरो, या फिर he came here by train, कैसे आया, किस साधन से आया, किस माध्यम से आया? He came here by train, वह यहां ट्रेन से आया। तो इसको हम बोलते हैं INSTRUMENTAL CASE। वैसे तो ये क्या है, प्रेपोजिशन के बाद है, क्योंकि कारक क्या होता है, CASE क्या होता है, नाउन या प्रोनाउन का जो सेंटेंस में दूसरे वर्ड्स हैं उनके साथ क्या फंक्शन कर रहे हैं, क्या रिलेशनशिप है, वो दिखाता है। और दिखाता कैसे है, या तो वर्ब के बाद, वर्ब के बाद जो आने वाला वर्ड्स हैं ऑब्जेक्ट हो, ऑब्जेक्ट है वो, या फिर प्रेपोजिशन के बाद। तो यहाँ पर ये प्रेपोजिशनल CASE भी इसको आप बोल सकते हैं क्योंकि ये प्रेपोजिशन के बाद है। लेकिन जब आपको पता चल रहा है स्पष्ट कि ये INSTRUMENTAL CASE है तो आप उसे बोलेंगे कि INSTRUMENTAL CASE का इसमें प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर हो गया विद एन एरो, तीर से मारा। एक बात और आपको मैं बता देता हूँ कि आप सोचोगे कि राम सब्जेक्ट है, नहीं, पूरा लॉर्ड रामा ही पूरा का पूरा सब्जेक्ट है। अगर मैं लिख देता हूं the great king Rama, the great king Rama, ये पूरा का पूरा एक फ्रेज है, पूरा का पूरा फ्रेज एक सब्जेक्ट का ही काम कर रहा है, तो पूरा का पूरा ही सब्जेक्ट होगा। उसको पूरे के पूरे को हम क्या बोलेंगे? SUBJective case. और इसी प्रकार से हम ऑब्जेक्ट में भी देख सकते हैं। अगर मैं इसको यहीं तक रखूं, Lord Rama killed the great king Ravana, तो द ग्रेट किंग रावणा वो भी पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट होगा। ठीक है, तो यहां पर किल्ड के बाद है तो पूरा का पूरा क्या OBJECTIVE CASE, लेकिन अगर मैं विद से लेकर के और एरो तक की बात करूं तो इसमें INSTRUMENTAL CASE है, बाई से लेकर ट्रेन तक की बात करूं तो इसमें INSTRUMENTAL CASE है। इसलिए हमने ऑब्जेक्टिव या ACCUSATIVE CASE के हमने चार पार्ट कर लिए हैं, accusative case, dative case, ablative case और INSTRUMENTAL CASE. एक तो SUBJECTIVE CASE हो गया, एक ऑब्जेक्टिव हो गया, चार इसके पार्ट्स हो गए। ठीक है, अब हम आगे करते हैं VOCATIVE CASE कि VOCATIVE CASE क्या होता है। VOCATIVE case, vocative vocal sound से रिलेटेड। HINDI में आपने पढ़ा है संबोधन कारक, किसको संबोधित करते हैं, एड्रेस करते हैं। तो ये ऐसा CASE है, ऐसा कारक है जिसमें हम किसी को एड्रेस करते हैं, किसी को आवाज लगाते हैं। एग्जाम्पल, श्याम, श्याम को आवाज लगाई, श्याम गो देयर, रुकना पड़ता है, Shyam go there, Ram come here, I don't know Rohan, I don't know Rohan, I don't know Rohan. अब यहां तो दो सेंटेंस हो गए सेम। अब इसमें वोकेटिव कौन सा है, आपने ध्यान रखना है, जिसको संबोधित किया जाता है वही वोकेटिव है। पहले में क्या, श्याम, श्याम को संबोधित किया, श्याम को आवाज लगाई है, श्याम गो देयर, श्याम को कहा कि वहां जाओ। राम कम हियर, राम को आवाज दी है, राम को एड्रेस किया, बुलाया है, वोकल कॉर्ड का प्रयोग किया है। Ram come here, I don't know Rohan. Rohan इसमें वोकेटिव है क्योंकि रोहन को एड्रेस कर रहे हैं, रोहन को बता रहे हैं कि मैं नहीं जानता। क्या नहीं जानता? कोई बात पूछी रोहन ने कि ये कैसे होगा, मुझसे कोई बात पूछी, मैंने कहा I don't know Rohan, I don't know, मतलब मैं रोहन को कह रहा हूं, मैं रोहन पहले भी बोल सकता हूं, रोहन आई डोंट नो। आपका टीचर आपसे कुछ पूछता है, आप कह सकते हैं टीचर आई डोंट नो। आप टीचर को एड्रेस कर रहे हैं, टीचर को संबोधित कर रहे हैं। लेकिन दूसरे में क्या, आई डोंट नो रोहन, मैं रोहन को नहीं जानता। कोई मुझसे पूछा आप रोहन को जानते हैं, आई डोंट नो रोहन, मैं रोहन को नहीं जानता। लेकिन यहां पर रोहन को ही बताया जा रहा है कि कोई बात रोहन ने पूछी है, आई डोंट नो, कि मैं उस बात को नहीं जानता रोहन। तो यहां पर कॉमे से उसको सेपरेट किया जाता है और आपने देखना है कि उसको एड्रेस किया जा रहा है। आगे आर यू कमिंग, ब्रदर, आपका भाई है, आप कहीं जा रहे हो, आप उसको पूछते हो आर यू कमिंग ब्रदर। इनकी बोलने का जो ढंग है जिसमें आप एड्रेस करते हैं उसे हम बोलते हैं VOCATIVE CASE। तो इसमें राम, श्याम, रोहन, इसमें तो है ही नहीं, क्योंकि इसमें तो मैंने आपको एक डिफरेंस बताया है कि जब आप कोमे का प्रयोग नहीं करोगे तो इसका मतलब है आप रोहन से ही बात कर रहे हो। I don't know Rohan, मैं रोहन को नहीं जानता। आप किसी को बता रहे हो, पूछ रहा है कोई आपसे क्या आप रोहन को जानते हैं, डू यू नो रोहन, आपका जवाब है I don't know Rohan, मैं नहीं जानता रोहन कौन है। लेकिन यहाँ आप रोहन को ही बता रहे हैं, रोहन ने कुछ पूछा आपसे, रोहन ने आपको पूछ लिया मोहन कहाँ गया, आप कहते हो I don't know Rohan, Rohan मुझे नहीं पता है कि मोहन कहाँ गया है। आर यू कमिंग ब्रदर, इसमें ब्रदर क्या है, VOCATIVE CASE है। VOCATIVE CASE क्या होता है, जब हम किसी में क्या करते हैं, किसी को संबोधित करते हैं, एड्रेस करते हैं, I am करते हैं। लास्ट कारक, लास्ट CASE क्या है, जिसको हम बोलते हैं POSSESSIVE CASE। अब हम कर रहे हैं आखिरी CASE जिसको बोलते हैं पजेसिव या GENITIVE CASE। जेनेटिव इसको मैंने आपको बताया था, ओल्ड ENGLISH में बोलते थे, अब बोलते हैं पजेसिव। पजेसिव का मतलब होता है कोई चीज अधिकार में होना। पजेसिव, जैसे मैं कह सकता हूं दिस इज माय मार्कर, किसका मार्कर है, मेरा मार्कर है। तो इस मार्कर का संबंध किसके साथ है, मेरे साथ है। तो पजेसिव या GENITIVE CASE का मतलब ही होता है संबंध को शो करना, संबंध का, के, की, रा, रे, री, संबंध कारक। तो ये कौन सा कारक है, संबंध कारक है। तो जब आपको पता चले कि किसी चीज का संबंध किसी नाउन या प्रोनाउन के साथ है तो उसमें कौन सा CASE होता है, पॉजेसिव या GENITIVE CASE। तो देखिए यहां पर रोहन्स हाउस, रोहन का घर इज बिग, बड़ा है। तो हाउस का रिलेशन किसके साथ है, रोहन के साथ है। रोहन के साथ हाउस का संबंध दिखाया गया है कि ये घर किसका है, रोहन का घर है। और यहाँ अपोस्ट्रोफी के, के बाद एस लगा करके इस संबंध को डिक्टेट किया है। इस एस का मतलब क्या होता है, का, के, की। सीतास बुक, सीता की बुक। बॉयज बैग्स, देखिए मैं लिखता हूं बॉयज बैग्स, लड़कों के बैग। अगर मैं लिखता हूं किसी एक लड़के के बैग के बारे में, बॉयज बैग, ये कि एक लड़के के। जब आप किसी सिंगुलर नाउन के बारे में बताएंगे, किसी एक के बारे में बताएंगे, तो आप एस लगाएंगे उसके बाद बॉय सिंगुलर, सिंगल है बॉय, उसके बाद एस लगाएंगे, बीच में अपोस्ट्रोफी, बॉयज बैग। लेकिन जब आपने बताना है काफी सारे बच्चे, बॉय का प्लूरल क्या होता है, बॉयज।
अब आपने बताया लड़कों के बैग, उनके बैग का संबंध लड़कों के साथ दिखाना है, तो आप क्या करेंगे, बॉयज में एस पहले से लगा हुआ है तो आप उस एस के बाद जब प्लूरल फॉर्म आएगी उसके बाद आप एस लगा करके फिर लिखेंगे बैग्स, कि ये क्या है, लड़कों के बैग हैं। तो यहां पर इस अपोस्ट्रोफी का और इस अपोस्ट्रोफी का अलग अलग प्रयोग हुआ है, यहां पर सिंगुलर के लिए और यहां पर जो मैंने एस लगाया है एस के बाद अपोस्ट्रोफी लगाया है प्लूरल के लिए। तो आपको मैं ये चीज अभी आगे बताऊंगा कि आपने कहां पर किस तरह से अपोस्ट्रोफी का प्रयोग करना है, जिससे कि आपको पता चले कि यहाँ पर प्लूरल के लिए प्रयोग हुआ है, यहाँ पर सिंगुलर के लिए प्रयोग हुआ है, और किन जगहों पर आप अपोस्ट्रोफी का प्रयोग नहीं करना है और आपने रिलेशन को फिर भी दिखाना है, संबंध फिर भी दिखाना है। तो वो कैसे, आगे देखिए, ही इज माय फ्रेंड, तो यहाँ आपने अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया ही नहीं है, इसी से पता चल रहा है कि my friend वह मेरा मित्र है, मित्र का संबंध किससे है, मेरे से है। तो यहाँ my friend में कौन सा CASE है, पजेसिव या GENITIVE CASE है। इसके बाद मोहन्स ब्रदर, मोहन का भाई, इज अ टीचर, कि मोहन का भाई क्या है, वह एक टीचर है। तो यहाँ पर मोहन्स ब्रदर में कौन सा CASE हो गया, इसमें भी हमारा पजेसिव या GENITIVE CASE हो गया। अब आगे देखिए, the tyre of car got punctured, जो कार का टायर है वो पंक्चर हो गया। अब इसमें हमने ऑफ का प्रयोग कर लिया, इसमें हमने ये क्यों नहीं लिखा भाई, द कार्स टायर, ये भी तो चल सकता था, कार का टायर, जब अपोस्ट्रोफी एस का मतलब का के की है। तो इसका रीजन ये है कि जो नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं उनमें हम एस या अपोस्ट्रोफी का प्रयोग नहीं करते, क्योंकि ये नहीं होता कि कार का टायर, क्योंकि कार, कार के अंदर एक पजेसिवनेस है, उसको कार को हम पर्सोनिफाई नहीं कर सकते। पर्सोनिफाई मतलब मानवीकरण, जो लिविंग थिंग्स हैं उन्हीं के साथ हम एस अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करते हैं, जो नॉन लिविंग थिंग है उनके लिए आप ऑफ का प्रयोग करेंगे। The cap of the marker, the cap of the marker, कि मार्कर की क्या है, कैप है, इसके साथ इसका संबंध हम दिखाने के लिए ऑफ का प्रयोग करेंगे, ना कि अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग यहां पर किया जाएगा। तब मैं आपको बताऊंगा, ये तो आपको पता चल गया, क्लियर हो गई बात कि इसको बोलते हैं पजेसिव जब संबंध को दिखाया जाता है। लेकिन अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग कैसे करते हैं, कहां कहां पर करते हैं, किसके साथ नहीं करते हैं, ये हम अब जानेंगे। इसको जानने के लिए हमें बहुत जरूरी है जानना, क्योंकि जब ये जान पाएंगे तभी हम पजेसिव या GENITIVE CASE के बारे में बता पाएंगे। POSSESSIVE CASE को आपने कैसे प्रयोग करना है, अपोस्ट्रोफी एस का कहाँ पे प्रयोग नहीं करना है, ये, अ, देखिए। यहाँ पर जब हम सिंगल नाउन की बात करेंगे, जैसे कोई भी बॉय है, बॉय का प्लूरल बनता है बॉयज, या गर्ल का प्लूरल बनता है गर्ल्स। तो हमने यहाँ पे एग्जाम्पल ले लिया बॉयज। बॉयज बुक का मतलब है एक बच्चे की, एक लड़के की किताब। लेकिन यहाँ पर जब मैं बात करता हूँ गर्ल्स कॉलेज, इसका मतलब है लड़कियों का कॉलेज। अब अगर एक लड़की का कॉलेज है तो फिर तो आप गर्ल लगाओगे, गर्ल्स।
एक लड़की का, लेकिन जब हम बात ज़्यादा की कर रहे हैं तो आपने प्लूरल बना करके एस लगा करके उसके बाद यहाँ पर अपोस्ट्रोफी लगाना है, फिर करना है गर्ल्स कॉलेज। इसका मतलब है लड़कियों का कॉलेज, यानी कि बहुत सारी लड़कियां हैं उनका कॉलेज। यहाँ अकेला लड़का है उसकी बुक। आगे देखिए, जैसे अगर मैं एक महिला की बात करूंगा, वुमेन्स सूट, यानी कि एक महिला का सूट। अगर महिलाओं को हम प्लूरल बनाते हैं तो यहाँ पर अ का ई हो जाता है, तब ये प्लूरल बनता है। लेकिन हमने क्या करना है, उसको बताने के बहुत सारी महिलाओं की कार के बारे में बताना है, तो आप वीमेन्स, वीमेन्स मतलब वीमेन बहुत सारी, आगे एस लगा देंगे अपोस्ट्रोफी एस मतलब कार्स, बहुत सारी महिलाओं की कार, यानी कि बहुत सारी कार की बात हो रही है, बहुत सारी महिलाओं की कार की बात हो रही है। तो जब आपने प्लूरल के बारे में बताना है तो उसमें इसको प्लूरल बना करके आप एस आगे लगाएंगे। कई केस में ऐसा होता है कि उसमें पहले से ही एस लगा होता है। जैसे मैं कहता हूं राजेश बुक, अब राजेश, राजेश नहीं, तो आपने इसमें लगाने की कोई जरूरत नहीं है, राजेश बुक चलेगा। राजेश बुक का मतलब ही है राजेश की बुक। आप इसमें लगाना चाहें लगा भी सकते हैं, नहीं लगाना चाहिए ना लगाएं, तो ना लगाएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। राजेश बुक, महेश डॉग, क्योंकि इसमें पहले से ही एस लगा हुआ है तो आपने इसमें अपोस्ट्रोफी लगाने की कोई जरूरत नहीं है। महेश डॉग का मतलब ही है महेश का कुत्ता, राजेश बुक मतलब राजेश की बुक। कई बार ऐसा होता है हमारे पास दो नाउन आ जाते हैं, जैसे मोहन एंड सोहन, लेकिन दोनों का काम एक ही है, तो हम क्या कहेंगे मोहन एंड सोहन, तो जो बाद वाला नाउन है उसके साथ आपने अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करना है। Mohan and Sohan's loyalty is the true example of honesty, यानी कि उनकी दोनों की ही लॉयल्टी की बात है, दोनों एक ही चीज़ के लिए फेमस हैं, अपनी लॉयल्टी के लिए। तो जो बाद वाला नाउन है उसके साथ आप अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करके उसमें POSSESSIVE CASE को शो कर सकते हैं। जैसे नेक्स्ट में देखिए अलग अलग प्रोफेशन है, डॉक्टर्स एंड साइंटिस्ट्स। अब यहाँ डॉक्टर्स यानी कि मैं सभी डॉक्टर्स की बात कर रहा हूँ, किसी एक की नहीं। अगर मैं एक की बात करता तो अपोस्ट्रोफी यहाँ लगाता, लेकिन मैं बात करूँ सभी डॉक्टर्स की तो इसको प्लूरल बना करके अपोस्ट्रोफी यहाँ लगाया, इसका मतलब डॉक्टर्स की। एंड साइंटिस्ट्स यानी कि जितने भी वैज्ञानिक है, बहुत सारे वैज्ञानिक, सिंगल की बात होती है यहाँ पर लगता अपोस्ट्रोफी एस, फिर एक साइंटिस्ट। अब मैंने लगाया कहाँ पर, यहाँ पर scientists. Great contribution is sought during Covid nineteen. भाई कोविड नाइन्टीन कोरोना चला था, उसके दौरान उनका जो कंट्रीब्यूशन था वो देखा गया था, किसका, डॉक्टर्स का भी और साइंटिस्ट्स का भी। इसके बाद जो चीज़ें मैंने आपको वैसे बताया कि नॉन लिविंग के लिए हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग नहीं करते, ऑफ का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ तो मैं लिख देता the law of nature, the law of nature भी चल जाएगा। इसको आप दोनों तरह से कर सकते हैं। हमने लिखा यहाँ नेचर्स, नेचर्स लॉ, जो चीज़ें जिनको हम पर्सोनिफाई कर सकते हैं, जैसे भाई वो तो मौत के दरवाजे पे खड़ा है, तो जो डेथ है वो बहुत बड़ी चीज़ है, उसको हम पर्सोनिफाई कर रहे हैं, उसको एक लिविंग थिंग बना करके प्रयोग कर रहे हैं कि भाई दरवाजे पे देखो जा करके मौत खड़ी है, ठीक है। तो यहाँ पे नेचर्स लॉ, जो उन चीज़ों को हम पर्सोनिफाई करते हैं उनके लिए हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग कर सकते हैं। इसके लिए आप दोनों चीज़ों का यूज कर सकते हैं, द लॉ ऑफ नेचर या फिर नेचर्स लॉ। जैसे डेथ्स डोर या फिर द डोर ऑफ डेथ, इसका प्रयोग यहाँ पे ऐसे ही होगा। लेकिन जो नॉन लिविंग थिंग वैसे नॉर्मल सामान्य तौर पर जिनका कोई ज़्यादा विशेष महत्व नहीं होता या जो नॉर्मली यूज में आती हैं, उनको हम हमेशा प्रयोग नहीं करते। डेथ को तो हम समझते हैं, नेचर को भी हम समझते हैं, एक हमारे लिए एक डोमिनेट थिंग है, एक इंपॉर्टेंट थिंग है। लेकिन द लेग ऑफ चेयर, यहाँ चेयर से लेग नहीं हम कर सकते, यहाँ पर द लेग ऑफ चेयर का ही प्रयोग करेंगे। तो मैंने आपको बता दिया जो चीज़ें विशेष इंपॉर्टेंट है जिनको हम पर्सोनिफाई करते हैं उनके लिए हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग कर भी सकते हैं और उसके लिए ऑफ का प्रयोग भी कर सकते हैं, the door of the death या फिर द लॉ ऑफ नेचर। इसके बाद जो कंट्रीज हैं, जितने भी देश हैं उनके लिए आप एस का या अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे इंडियाज फ्यूचर, भारत का भविष्य, या अमेरिकास हिस्ट्री, उसके लिए आप अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग कर सकते हैं। आगे जैसे सिस्टर इन लॉ होता है, brother in law, father in law, तो वहाँ पर जो लॉ है उसके बाद ही आप अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करें, किसके लिए, एक संबंध दिखाने के लिए, ठीक है। आगे स्टेप फादर, स्टेप फादर, ठीक है, तो आप लिख सकते हैं step father's car, this is my step father's car, this is my sister in law's house. तो आप उनको संबंध ऐसे दिखा सकते हैं। तो पजेसिव जो CASE है उसके लिए मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करेंगे। प्लूरल है तब क्या प्रयोग करेंगे, सिंगुलर है तब आप क्या प्रयोग करेंगे। और इसी के साथ देखिए हमने कर लिया है अपना CASE कि CASE क्या होता है और उसके कितने टाइप्स होते हैं। तो आज हमने अपना CASE वाला टॉपिक कंप्लीट कर लिया है। आप इसको एक चार्ट के माध्यम से भी नोट कर सकते हैं, जिसमें हमने किया है सब्जेक्टिव या नॉमिनेटिव CASE, और इसके बाद हमने किया ऑब्जेक्टिव या ACCUSATIVE CASE. इसके तीन पार्ट्स भी हमने किए हैं। वैसे ही तीनों OBJECTIVE CASE में आते हैं, DATIVE CASE, ABLATIVE CASE और INSTRUMENTAL CASE। इसके बाद हमने VOCATIVE CASE किया और अंत में किया हमने POSSESSIVE CASE। आप इसको पूरे को नोट कर लीजिए। आई होप कि आपको वीडियो समझ में आई होगी। कोई भी डाउट है आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन पर ज़रूर आप प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस भी आपको मिलते रहें। और बीच में मैंने जो ऊपर लिंक दिए हुए हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक हैं, चाहे वो नाउन के हैं, प्रोनाउन के हैं, सब्जेक्ट के हैं, ऑब्जेक्ट के बारे में बताया हुआ है। अगर आप इसको जानने से पहले, कारक के बारे में जानकारी लेने से पहले उनको जानना चाहते हैं तो आप उन पर क्लिक करके उनको भी जान सकते हैं। Thank you, have a nice time.